हेलो सुनो तो मैं बहुत दिनों से तुमसे एक बात कहना चाहा रहा था बोलो क्या बात है I love you यार मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ प्यार किस रिस्ते से ना आप मेरे भाई हो ना चाचा हो ना मामा हो आखिर आप किस रिस्ते से प्यार करते हो अपना आशिक ही समझ लो आशिक पर हम तो यहां पढ़ने आये हैं इससे क्या फर्क पढ़ता है पढ़ाई के समय पढ़ाई और बाकी के समय प्यार क्या हमारा समाज इसकी इजाज़त देगा क्या मेरे माबाप को जब इस प्यार का पता चलेगा तो उन्हें दुख नहीं होगा कहीं हमारा समाज साधी से पहले किया गया प्यार को पाप तो नहीं कहेगा समाज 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 तुमारे घर को खाना देता है क्या नहीं ना तो फिर समाज से क्या लेना देना आपकी कोई बेहन है कल दोनों को बोलना कि अपना अपना आशिक ढूंडे और खूब प्यार करे तेरी हे मजाल तु मेरे बहनों के बारे में क्यों फट गया प्यार का नसा क्या मैं किसी की बहन नहीं हूँ क्या तेरी बहन आस्मान से उत्री है नहीं वो भी मेरे जैसे किसी मा की गर्ड से जंग लिये खुद की बेहन बेहन है और दूसरों की बेहन राह चलती लड़की, यही दोगली सोच मनुस्य जैसे ग्यानी प्राणी को हेवान बना देती है, उसे बलकतारी और दुष्करमी बना देती है, कर्म करो भईया, माबाप ने पढटने भीजा है, पढ़ो, यही कर्म है, माबाप के सपनों को साकार करो इससे बढ़कर कोई प्यार नहीं है एक माबाप अपने बाल बच्चों के पालन पोसन में ही अपने सारे जिंदगी बिता देते हैं तो क्या जवान होकर हम उनको बेचेप करें जिसने अपना खून पिला कर पाला क्या उनकी भावनाओं का खून कर दे जिस भाई ने जिन हाथों से गोध में खिलाया क्या उन हाथों को कारते क्या यही प्यार है अगर यह प्यार है तो पाप क्या है क्या माबाप का हमारे जीवन पर कोई अधिकार ने सादी से पहले प्यार जिसने भी किया उससे दो रास्ते मिलेंगे पहला प्यार और अगर देर से पहुंची माबाप ने पूछा तो आप जूट बोलोगी और जूट बोलना पाप है तो फिर यह सोचो कि आप प्यार कर रही हो या पाप तीसरा अगर माबाप को आपका प्रेमी पसंद नहीं है तो प्रेमी को छोड़ोगी नहीं और माबाप को छोड़ना आसान में नहीं है अगर माबाप को छोड़ती हो तो पहले सोचो अगर आपके प्रेमी का साल का प्यार प्यार है वापके माबाप ने जो आपके 18-19 साल तक किया क्या वुफास था आपने जिस गर्ड निया उस गर्ड के अगर आप पिर्जित नहीं कर सकती तो उसे बदनाम करने कभी आपको कोई हक नहीं है चौथा अगर आपने प्यार में थोरी भी नादानी की और गर्व धारन कर लिया तो जिन्दगी नर्ग से भी बत्तर हो जाएगी आप उस बच्चे को जन्द दे नहीं सकती और गर्व को नस्ट करना इसलिए हे दीदी हे बहन इस जिन्दगी में कुछ नहीं है कर्म प्रधान है कर्म पूज़ा है बस कर्म कीजिए ये तन नस्वार है एक दिन नस्ट हो जाएगा दो पल के सारे रिक सुख के लिए अपनों को मत प्यागिए अगर कन्यादान करने के लिए भगवान ने माबा को बनाया है तो कोड़ में जाकर जज्यावकिल से कन्यादान क्यूं कर रहा है मैंने इसकाने में लड़की चाती प्रव जोड दिया है क्योंकि मैं एक लड़की हूँ और जानती हूँ कि एक लड़की कमन अगर पवित्र है तो कोई माई का लाल उसे छूना तूदूर नज पर उठा कर देखेगा तो उसकी आखे जल जाएगे